Good evening everyone, start करें क्लास को। चलिए सो गाइस स्टार्ट करते हैं हमारा जो बेसिक फ्लोरिकल्चर का लेक्चर था। 3 लेक्चर इससे पहले हम DDSO के दे चुके हैं, ये हमारा फोर्थ लेक्चर है यूट्यूब पे। हमने इस लेक्चर को कल स्केड्यूल किया था एक्चुअली, बट किसी टेक्निकल इशू से कल नहीं हो पाया था, तो इसे आज कंटिन्यू करते हैं। चलिए तो सब लोग आ गए हैं, करें स्टार्ट, येस और नो? ओके सो एक बार एक रिवीजन देता हूँ प्रीवियस लेक्चर का, है ना, कुछ आपके डाउट्स थे वो भी क्लियर कर देता हूँ। मैंने देखे कमेंट्स के अंदर आपने डाउट लिखे हुए थे, एंड फिर उसके बाद कंटिन्यू करेंगे हमारी क्लास जो नेक्स्ट टाइम पढ़ने वाले हैं, है ना। मैं आपको पहले याद करवा दूं, लास्ट जो हमारा लेक्चर था हमने बेसिक फ्लोरिकल्चर में इस पॉइंट पे छोड़ दिया था। किस पॉइंट पे? जो हमारा आर्चेस वाला पॉइंट था, आर्चेस हमने नहीं पढ़े थे। इससे पहले का जो था, मतलब यहां तक जो पार्ट था, ये मैंने आपको समझा दिया था। एक आज सुबह क्वेश्चन था यूट्यूब पे, डाउट था किसी का, डाउट वाज के सर जब हेज की बात करते हैं, श्रब की बात करते हैं, श्रब्स और हेजेस में डिफरेंस क्या होता है, है ना। तो बच्चों जब श्रब्स और हेजेस की बात करेंगे डिफरेंस क्या होता है, देखो जब तो बात करता हूं किसकी, आपके श्रब की, तो श्रब्स को हम यूज करते हैं क्या बनाने के लिए, हेजेस को बनाने के लिए। अब एक हेज आपको सामने दिख रही है स्क्रीन पे, बट जब इस हेज की बात करता हूं बच्चों, तो इस हेज को हमने बनाया कैसे है, है ना। इस हेज को हमने बनाया यूज करते हुए किनको, श्रब्स को। तो श्रब्स को यूज किया जाता है हेज बनाने में। अब हेज और एज का डिफरेंस आपको बताया था कि हेज और एज के डिफरेंस की बात करेंगे तो उसमें क्या डिफरेंस होता है। हेज का मतलब जब बात करता हूं हाइट ज्यादा, जो सामने आपको दिख रही है ये हेज है, और जो छोटी होती है वो क्या होती है, एज होती है। अगर नहीं पता तो मैंने जो शुरू वाला लेक्चर दिया था उसमें आपको समझाया था, इमेजेस भी दिखाई थी कि हेज और एज गार्डन के अंदर कैसे अलग अलग कंपोनेंट यूज किए जाते हैं। चलिए ठीक है, अब एक काम करते हैं कि रिवीजन आपको फटाफट से देता हूं, फिर आगे मूव करूंगा। तो सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, सबसे पहले हमने पढ़ा श्रब्स के बारे में। श्रब्स की जब बात करते हैं तो श्रब्स का मतलब क्या है, श्रब्स का मतलब वुडी प्लांट है जिसे अलग अलग पर्पस के लिए यूज किया जाएगा। ये पर्पस हमने डिस्कस किए थे, है ना। श्रब्स के बाद आपको बताया श्रबरी क्या होता है। श्रबरी आपको बताया था कि जहां पे ग्रुप ऑफ श्रब्स आप लगा देते हैं वो हमारा क्या होता है, उसे हम श्रबरी बोल देते हैं, राइट गाइस। श्रबरी के बाद हमने क्या पढ़ा था, श्रबरी के बाद हमने पढ़ा था क्लाइंबर्स को। क्लाइंबर्स क्या है, जो वीक स्टेम्ड है, जिनका स्टेम क्या है, वीक है। वीक स्टेम के कारण क्या हो जाता है, वो ऊपर चढ़ नहीं पाते हैं, खड़े नहीं रह पाते हैं, उनको सहारा चाहिए होता है। तो सहारा लेके वो क्या होता है, ऊपर चढ़ जाते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, क्लाइंबर बोल देते हैं। जैसा कि आप सामने इमेज में देख सकते हैं। क्लाइंबर पता है सभी को, पढ़ा था हमने प्रीवियस लेक्चर में, नहीं पढ़ा होगा किसी ने तो पिछली वीडियो जाके देखिए, वहां पे क्लाइंबर्स को समझाया गया है।
राइट। उसके बाद नेक्स्ट क्या वर्ड दिख रहा है आपको, नेक्स्ट is creeper. Creeper जैसा कि इनके नाम के साथ ही लगा, क्रीप करते हैं, ये नीचे रेंगते हैं, ये ऊपर नहीं चढ़ेंगे। आप देख सकते हो इमेज के अंदर वो सरफेस के ऊपर ही टिके हुए हैं, तो इन्हें क्या बोल देते हैं बच्चों, इन्हें बोल देते हैं आपके क्रीपर। नेक्स्ट बोला गया हर्बेशियस बॉर्डर। जैसे अभी हमने श्रब्स के बारे में बात की थी, श्रब्स के लिए हमने बोला था वुडी होते हैं, लेकिन ये हमारे क्या होते हैं, ये नॉन वुडी है, है ना। हर्बेशियस बॉर्डर जो होता है, कुछ ऐसे आप इमेज के अंदर देख सकते हैं, हर्बेशियस बॉर्डर आपको दिख रहा है, और ये क्या होता है, this is non woody. उसके बाद हमने रोकरी की बात की थी, जो स्टोन का अरेंजमेंट है उसे क्या बोलते हैं, उसे रोकरी बोल दिया जाता है। फिर कारपेट बेड की बात करी थी कि कुछ लिखना होता है, अल्फाबेट या किसी न्यूमेरिकल को वहां पे लिखना है, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, कारपेट बेड को यूज कर सकते हैं, जैसा कि आप सामने इमेज में देख सकते हैं। फिर हमने पढ़ा था फ्लावर बेड्स और flower beds and flower border के बारे में, कि एक जगह पे कंटिन्यूसली आपने फ्लावर लगाए हुए हैं तो वो क्या फ्लावर बेड्स हैं, और अगर आपने बाउंड्री पे लगा दिया उन फ्लावर्स को तो वो हमारे क्या बन जाते हैं, बाउंड्री पे लगाने बने फ्लावर बॉर्डर बोलते हैं, जैसा कि आप सामने अभी इमेज के अंदर देख सकते हैं। आगे चलता हूं, ये क्वेश्चन हम डिस्कस कर चुके थे, है ना। फिर हमने पढ़ा था एज और हेज के बारे में, तो मैंने अभी अभी आपको बताया कि एज की जब बात करता हूं तो एज की जो हाइट होती है बच्चों, एज की हाइट क्या होती है, छोटी होती है, हेज की हाइट बड़ी होती है। एज की हाइट जनरली 30 से 40 सेंटीमीटर तक हो सकती है, हेज 1 से 2 मीटर तक होती है, जैसा कि अभी अभी हमने देखा था। तो एज और हेज में आप डिफरेंस समझ गए। उसके बाद आगे चलते हैं, हेज मैंने आपको दिखाया था इमेज के अंदर, है ना, आप सामने देख पा रहे हैं, आपको दिख रहा है एज छोटी थी, ये उसके कंपैरेटिवली काफी बड़ी है। कभी कभी तो जो आपकी हेज होती है 3 से 4 मीटर तक भी जा सकती है, राइट। और हेज के लिए हम किनको यूज कर रहे हैं, श्रब्स को यूज करते हैं। तो अब आपको डिफरेंस समझ आ गया, श्रब्स क्या था, श्रबरी क्या था और आपका हेज क्या था। Is it clear to everyone, yes और नो? चलिए ठीक है, होपफुली समझ गए होंगे। आगे चलता हूं, यहां से हमें आज के लेक्चर को स्टार्ट करना था। तो पहले यहां तक यस और नो लिख दो कि जो प्रीवियस लेक्चर था आप समझ गए हो तो यस लिखिए, कोई डाउट है तो डाउट लिखिए, एक बार आपको कोई डाउट है तो वो देख लेते हैं, फिर आगे मूव करते हैं हमारे लेक्चर पे, राइट। आगे हमें पढ़ना है किसके बारे में, आर्चेस के बारे में। आर्चेस क्या होती है, परगोला क्या होता है, उसका हम डिस्कशन करेंगे। एक बार यस और नो लिख दीजिए, क्या जितना बताया गया सभी को क्लियर है, because अगर डाउट्स होंगे तो फिर से एक्सप्लेन कर देंगे, और नहीं है तो फिर हमारे टॉपिक के साथ जो अगला पार्ट है आर्चेस से हम लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। चलिए ठीक है, होपफुली आप यस लिख रहे हैं, है ना। ओके फाइन, ठीक है, स्टार्ट करते हैं बच्चों, है ना। आगे चलते हैं, आर्चेस की बात करते हैं। तो एक बार आर्चेस को शुरू करने से पहले इमेज को अच्छे से देख लो, because आपने इमेज को देख लिया तो आर्चेस आपको आधा समझ आ गया, है ना। देख चुके आर्चेस, राइट गाइस। आपको जो स्ट्रक्चर दिख रही है, दिख रहा होगा ऐसे, यहाँ पे क्या है, कर्व्ड स्ट्रक्चर आपको दिख रही होगी, दिख रही है कि नहीं? यहाँ पे देखिए जरा, मैं दिखाता हूँ, ये देखो, ये कुछ ऐसे, है ना। ये कर्व्ड स्ट्रक्चर यहाँ पे वो आगे चलता जा रहा है और ये कर्व्ड जो स्ट्रक्चर है, जो मुड़ी हुई संरचना ऐसे कुछ है ना, वो भी आगे एज it is चलती जा रही है। तो ये जो कर्व्ड स्ट्रक्चर है इसे क्या बोलते हैं, आर्चेस बोलते हैं, है ना। अब देखते हैं आर्चेस क्या होती हैं, तो थोड़ा ध्यान से पढ़िए क्या बोला गया। बोला an arch is a curved structure on which to grow vines, roses और अदर क्लाइंबिंग प्लांट्स। तो रोज उस पर हो सकता है, कुछ क्लाइंबिंग प्लांट हो सकते हैं, वाइन हो सकती है, बट बात ये कि इस कर्व स्ट्रक्चर पे मुड़ी हुई संरचना के ऊपर हमने उनको ट्रेन कर दिया। कोई वॉकवे है, कोई सिटिंग एरिया है, वहां पे ऐसे स्ट्रक्चर बना दी, तो उसे क्या बोल देते हैं बच्चों, it is known as arch. Arch के बाद अगर बात करें परगोला, है ना, परगोला क्या होता है? परगोला भी आर्च जैसा ही कुछ होता है, because arch को हमने यूज करा शेडेड वॉकवे के लिए, मतलब ऐसा रास्ता जहां से हम गुजरते हैं वहां छाया होनी चाहिए, या फिर एक सिटिंग एरिया के लिए यूज हो, उसी जैसा ही सेम पर्पस हो सकता है परगोला का। बट परगोला थोड़ा सा अलग है। परगोला कैसे अलग है बच्चों? जब परगोला की बात करेंगे बोला गया अब pergola is a garden feature forming a shaded walkway, passageway और सिटिंग एरिया और of vertical post or pillar that usually support cross beam, a sturdy open lattice strips often upon which woody vines are trained. देखो यहाँ पे इसकी स्ट्रक्चर को देखो, इसके ऊपर भी वाइन को ही ट्रेन किया गया है, क्लाइंबर्स को ही लगाया गया है, लेकिन इस स्ट्रक्चर में और आपकी इस स्ट्रक्चर में बहुत डिफरेंस है, है ना। पर्पल सेम हो सकते हैं बट दोनों में डिफरेंस है। कभी कभी डेफिनेशन में ये भी लिख दिया जाता है कि बहुत सारे जो आपकी आर्चेस हैं वो जब एडजॉइन होते हैं उन्हें परगोला बोल दिया जाता है, कभी कभी ऐसा भी डेफिनेशन में लिख देते हैं। बट जो बेसिक डिफरेंस है मैंने आपको समझाया, होपफुली आप लोग समझ पाए होंगे कि आर्च क्या है और परगोला क्या है, समझ गए। ये मेजर है, है ना। एक और पॉइंट होता है वो होता है आपका गार्डन पैगोडा, परगोला नहीं, गार्डन पैगोडा। पैगोडा ज्यादा फेमस का कंसेप्ट नहीं है, है ना। जब पैगोडा की बात करेंगे, पैगोडा में क्या बोला गया, it may be in the form of stone tower और pagoda. Pagoda are square, hexagonal और ऑक्टागोनल इन अ प्लान। जरा यहां पे देखिए, है ना, इस इमेज को देख लो, because देख लेंगे तो हमें याद रह जाएगा, है ना। तो यहां हमने देखा ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रही है, ये स्ट्रक्चर स्क्वायर हो सकती है, मतलब वर्क के फॉर्म में हेक्सागोनल हो सकती है, ऑक्टागोनल हो सकती है। The roof may have 3, 5 और 7 और 9, 11 सेपरेट रूट्स, है ना। तो इनकी रूफ की स्ट्रक्चर देखिए, बट ये बहुत ज्यादा हमें गार्डन्स में नहीं दिखता क्योंकि ये स्पेसिफिक गार्डन का फीचर है। बट आर्चेस और परगोला अक्सर आपको दिख जाते हैं और दिख नहीं जाते हैं, ये तो कंफर्म आपने भी कहीं ना कहीं देखा होगा, किसी पार्क में से, गार्डन में से निकल रहे होगे, रास्ते में ऐसे बना हुआ होगा, कंफर्म हमने देखा हुआ ऐसा, बट वो थोड़ा अलग है। कौन आपका गार्डन पैगोडा। होपफुली आप पैगोडा को भी समझ पाए होंगे, है ना।
चलिए आगे चलते हैं। एक क्वेश्चन आपके लिए है ना, क्वेश्चन में क्या बोला गया, क्वेश्चन के अंदर बोला गया आपका an arch structure where vines are curved around it generally at the entrance is known as. Answer आपको दिख रहा है सामने, आंसर क्या है इसका, आर्चेस। ऐसा क्यों बताया, क्योंकि आर्च परगोला में कंफ्यूज नहीं होना हमें। इसने बोला एन आर्च स्ट्रक्चर या फिर कर्व्ड बोल दे वहां पे, है ना, curved structure where vines are curved around the generally at entrance is known as. तो एंट्रेंस में है, जहां से निकल रहे हो वॉकवे में है, कहीं पे भी है, उसको हम क्या बोल देते हैं, it is known as arches, right, है ना। अब ध्यान रखना पैगोडा, परगोला और आर्चेस में डिफरेंस। आगे चलते हैं, बात करते हैं गार्डन की। गार्डन क्या होता है कि आप लोग जानते हो, ऑफ कोर्स हमने थोड़ा बहुत डिस्कस भी किया हुआ है एंड हमने गार्डन के बारे में पहले पढ़ा भी था जो प्रीवियस लेक्चर्स थे, है ना, कि गार्डन क्या होता है। एक बार आपसे पूछता हूं फिर आपको बताऊंगा गार्डन क्या होता है। क्या हम लोग जानते हैं? जस्ट एक सिंपल सी लैंग्वेज में लिख दो, हिंदी, इंग्लिश या कोई और लैंग्वेज चलेगी, बट डेफिनेशन सही लिखना, गार्डन किसे कहते हैं, है ना। अगर मैं कहीं पे गया, let's say अभी आपकी क्लास आजकल तो खैर काम खराब है, है ना, लॉकडाउन चल रहा है, जैसे ही मान लो नॉर्मल सिचुएशंस है, मैं बाहर गया एंड मैंने वहां जाते ही बोला कि यार ये बड़ा ब्यूटीफुल प्लेस है, है ना, ये बड़ा ब्यूटीफुल गार्डन है, तो मैं कैसे उसे कह सकता हूं कि ये प्लेस जो है एक गार्डन है? जरा लिखिए डेफिनेशन, गार्डन किसे कहा जा सकता है? गार्डन कैसे? अब जैसे आपको सामने इमेज के अंदर भी दिख रहा है, इसको मत पढ़ना, एक बार यहाँ पे क्या लिखा गया है ना, करेक्ट डेफिनेशन है वो क्रॉस नहीं कर रहा हूं, बट एक बार पढ़ना मत, जस्ट हम अपने माइंड से लेके चलते हैं, हमें पता है कि नहीं पता। आपको सामने दिख रहा है ये जो प्लेस है एक गार्डन है, आप इसे कैसे गार्डन कह सकते हो? ऐसा क्या आपको दिखता है कि भाई कहीं जा रहे हो आप बोलते हो ये तो सड़क है, ये रोड है और ये गार्डन है, तो कैसे आप डिफ्रेंशिएट कर पाते हो एक प्लेस को जिससे आप गार्डन बोल पाओ? ऐसा कुछ तो स्पेशल फीचर होगा। तो चलो एक बार आपसे पूछते हैं फिर आगे चलेंगे कि भाई ये जो प्लेस है मुझे तो दिख रहा है, मैं तो इसे देख के गार्डन कह सकता हूँ, क्या माइंड में आ रहा है कि हम इसे गार्डन बोलें, बताओगे? आगे चलते हैं फिर उसके बाद। गार्डन के बारे में बताइए, है ना, और गार्डन के बारे में ही बताइए। जब लेक्चर चल रहा होता है तो ये सब डिस्कस मत किया करो, यहाँ ब्रांच है वहाँ ब्रांच है, ब्रांच वाली चिंता मत करो, लॉकडाउन खुलने दो, बड़े सारे ब्रांच तो भी 12 ही है, प्लान बहुत सारे हैं हमारे, है ना। लॉकडाउन जैसे ही खुलेगा ना कंफर्म पूरे इंडिया में प्रेजेंस बना देंगे, है ना, क्योंकि ये आप लोगों का प्यार। मैं उस दिन लास्ट टाइम जब लेक्चर दिया मैंने देखा ना कुछ 550 के अराउंड सिंगल टाइम में ऑनलाइन थे। मैं जस्ट ऐसे सर्वे कर रहा था, मैंने देखे 2-4 चैनल यहाँ वहाँ जो बड़े बड़े, एग्रीकल्चर नहीं, एग्रीकल्चर के अलावा अभी अनअकैडमी है, बैंकर्स अड्डा है, इनके बड़े बड़े चैनल। तब मैंने देखा यार कि 500-600 तो यहाँ जाके बड़ी मुश्किल से इकट्ठे होते हैं।
Then I thought कि we are lucky कि आप इतने सारे लोगों का सपोर्ट मिलता है, तो ब्रांचेस ब्रांचेस मत पूछा करो, एक बार लेक्चर को चलने दो। Because ऐसी भी कुछ मैंने देखी रिक्वेस्ट थी किसी बच्चे की कि लेक्चर थोड़ा लंबा होना चाहिए। मुझे याद है मैंने एक बार 2 घंटे का लेक्चर लिया था यूट्यूब पे सॉइल साइंस का, तो किसी ने मुझे व्हाट्सएप पे रिप्लाई करा सर 2 घंटे बहुत हो गए थे, तो छोटा लेक्चर लिया करो। मैंने तब से ना 40-45 मिनट रोक दिया कि इससे ऊपर नहीं लेंगे। अब कोई बोल रहा है सर लंबा लेक्चर लिया करो, तो मैं फंस जाता हूँ इन बिटवीन। तो आप जस्ट लेक्चर पे फोकस रहा करो, लेक्चर जब एंड करते हैं ना तब सारी बातें आपके साथ करेंगे, है ना। ऑफकोर्स अच्छा लगता है आपसे इंटरेक्ट करना, बट एक बार लेक्चर पे फोकस रहते हैं। चलो, तो गार्डन की डेफिनेशन आपने लिख दिया है, गार्डन किसे कहते हैं, है ना। गार्डन की बात करते हैं तो आपने लिखा कि गार्डन एक प्लेस है, है ना। ओके यशपाल जी, एक मिनट यार, ये कुछ अच्छा सा मुझे मैसेज लग रहा है आपका, है ना, कमेंट में पढ़ लेता हूँ इसे। हिंदी के अंदर आपने लिखा है, कहाँ पे है भाई यशपाल जी का? ओ यार बहुत सारे आगे। ओके, एक अच्छा सुंदर स्थान जहाँ सुशोभित पेड़ पौधे लगे होते हैं, ठीक है, ऑफकोर्स आप ठीक बोल रहे हो। चलो इतनी सारी डेफिनेशन आपने लिख दी है, ऑफकोर्स आप सब लोग ठीक बोल रहे हैं। Where different flowers trees are grown, ठीक है, place where artificially manage the structure, okay okay fine, ठीक है, है ना। डेफिनेटली आप लोग ठीक बोल रहे हैं। जब बात करते हैं किसी गार्डन की, गार्डन का मतलब क्या है यार, सिंपल सी बात, एक ऐसा प्लेस जिसे हमने ब्यूटीफाई कर दिया, जिसकी सुंदरता हमने बढ़ा दी। कैसे सुंदरता बढ़ाई है सर? आपने सुंदरता बढ़ा दी, वहां पे कुछ लॉन लगा दी, कुछ फ्लावर्स लगा दी, कुछ रोकरी अरेंज कर दी, कुछ वहां पे श्रब्स लगा दी, हर्ब्स लगा दी, कुछ भी करके आपने प्लेस को ब्यूटीफाई कर दिया है, उसे क्या बोल दिया गया? गार्डन। कुछ भी बोले कोई दिक्कत नहीं है, डेफिनेशन सही होनी चाहिए आपकी। तो गार्डन के लिए क्या बोला गया? बोला गया garden is usually a piece of land that is used for growing flowers, trees, shrubs and other plant. क्या बोला इसने भी तो वही बोला जो आप बच्चे बोल रहे हो, फ्लावर्स हैं, ट्री है, श्रब्स एंड अदर प्लांट्स हैं। The act of caring for a garden by watering the flowers and plants and removing the weeds is called gardening, है ना। तीन वर्ड होते हैं, एक है गार्डन, एक है गार्डनिंग और एक है गार्डनर। गार्डन आपने भी बताया, गार्डनिंग गार्डन को मेंटेन करना, भाई लॉन की मूविंग कर रहा हूं मैं, पौधों को पानी दे रहा हूं, वीड्स निकाल रहा हूं, मतलब मैं कर रहा हूं गार्डनिंग कर रहा हूं। और कौन कर रहा है? मैं कर रहा हूं, तो मैं कौन बन गया? गार्डनर। करने वाला गार्डनर है, एक्टिविटी गार्डनिंग है, और जो आपका प्लेस है वो क्या है? गार्डन। Very simple. आगे चलते हैं, कुछ गार्डन के टाइप्स की बात करेंगे। सबसे पहले आया बो गार्डन। होपफुली आपने नाम सुना होगा बो गार्डन। कभी कभी मार्शी गार्डन यहां लिखा भी होगा शायद, है ना, या लिखा हुआ है मार्श गार्डन भी बोल दिया जाता है शायद। आप मार्श गार्डन की जब बात करें तो मार्शी वर्ड आपने पहले कभी सुना होगा। जब हम सोइल साइंस को पढ़ते हैं तो सोइल साइंस में एक जगह पे वर्ड आता है that is known as marshy soil. कोई जानता है ये मार्शी सॉइल कौन सी सॉइल होती है, है ना? अभी इसकी बात करेंगे because आप अगर मार्शी सॉइल का मुझे मीनिंग बता दोगे या फिर मार्शी सॉइल का दूसरा नाम बता दोगे तो आपको याद हो जाएगा कि बो गार्डन क्या होते हैं। बड़ा इजी है ये भी, बट मार्शी सॉइल का हमें पता होना चाहिए। तो कोई बताएगा मुझे मार्शी सॉइल हम जब बोलते हैं किन सॉइल को मार्शी सोइल बोला जाता है, है ना। सोइल का जब क्लासिफिकेशन पढ़ते हैं तो कुछ टाइप हम पढ़ते हैं जहां पानी कम ज्यादा, कुछ ऐसे आपने पढ़ा होगा कि ऐसा एरिया जहां पानी कम ज्यादा है उस केस में, है ना। तो मार्शी किससे कहते हैं, है ना। मार्शी जो आपकी सोइल है ये कौन सी सोइल होती है? ओके चलो, आपके कमेंट्स बहुत सारे हैं, मुझे कुछ कुछ दिख जाते हैं, सारे नहीं देख पाता हूँ, है ना। आप लोग जो भी लिख रहे हैं प्लीज़ लास्ट में लिख दें। और बेटर देखो अभी कुछ ऐसा है ना, इस टाइम पे पढ़ा रहा हूँ तो आपके कमेंट्स के रिप्लाई नहीं कर सकता, रिप्लाई आ रहे हैं एनी how but मैं नहीं कर पाऊंगा ना। तो जब ओवर हो जाएगा ये वाला वीडियो प्रोसेस होके आ जाएगा, आप नीचे कमेंट्स करना, मैं हमेशा देखता हूँ। रिप्लाई करना थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है, आप भी समझते हो इतने सारे रिप्लाई नहीं हो पाते हैं, बट मैं हर मैसेज को देखता हूँ आपके, तो वहां पे कमेंट करना, मैं डेफिनेटली उस पर वर्क करूंगा। आपने वीडियोस का बोला, मैं यूट्यूब पे वीडियोस लेके आता हूं। क्विज के फॉर्म पे मैंने आपको लास्ट टाइम बताया था, Telegram पे हर दिन हमने इंश्योर किया है कि 50 क्वेश्चन तो शेयर होने ही चाहिए। कभी कभी 60, 70, 80 क्वेश्चन भी डाल देते हैं। मुझे नहीं लगता इतने क्वेश्चन कोई इंडिया में देता होगा, 80 क्वेश्चन इन अ डे। हमने ऑलरेडी टारगेट लिया होगा कि 1 मंथ के अंदर जो ये लॉकडाउन का पीरियड चल रहा है ना, 3000 क्वेश्चन का कलेक्शन बच्चों को देना ही देना। अगर आप हर दिन के क्वेश्चन नोट करेंगे ना, एक महीने के अंदर अंदर हम 3000 क्वेश्चन वहां शेयर करने वाले हैं अलग अलग चैनल्स पे। हमारे चैनल जो है Agri Coaching Chandigarh, Kanpur, Indore, Sagar and Allahabad के नेम से है ना। आप वहां पे सारे के सारे क्वेश्चन शेयर करते रहते हैं और आपकी रिक्वेस्ट पे ही करता हूँ। DDSO की क्विज आज मैंने डाली, बट कुछ दिन पहले बच्चों ने बोला था कि सर AFO को तो आप भूल ही गए, तो मैंने AFO को भी आज क्विज डलवाई। आप देखो Telegram पे जाके चंडीगढ़ वाले चैनल पे DDA quiz भी है और उसकी भी है। तो एक बार मत लिखो आप, लास्ट में आपसे बात करता हूं, एक बार हम लेक्चर को कंप्लीट कर लें। हमने मार्शी सोइल की बात करी थी, आपने मार्शी सोइल के लिख दिया है, आप मार्शी के लिए पीटी सोइल लिख रहे हो, मान लेते हैं आपकी बात, या फिर हिंदी बोलूंगा तो दलदल वाली जो भूमि है जहां पे दलदल है, है ना, उसे क्या बोल देते हैं, मार्शी सोइल। अब ये दलदल का मतलब क्या होता है, जहां पे पानी खड़ा रहता है, है ना, जहां पानी होता है वो क्या होता है, दलदल। अब बो गार्डन का दूसरा नाम क्या बोला, मार्श गार्डन, मतलब कुछ तो ये बोलना चाह रहा है जहां पे पानी खड़ा रहता होगा। पढ़ते हैं इसको बाद में, पहले देख लेते हैं जरा। आप देखिए यहाँ पे बो गार्डन को, है ना, ये देखो यहाँ पानी है ना, इसके इधर उधर पानी है, लेकिन हमने वहां पे प्लांट्स लगा के उसको ब्यूटीफाई कर दिया है। एक बार इमेज को अच्छे से देख लो, आपको समझ आ जाए, फिर पढ़ देता हूं, because पढ़ना इजी टास्क है, समझना थोड़ा डिफिकल्ट है, तो पहले समझ जाओ। आप बो गार्डन सामने देख पा रहे हैं, एक प्लेस है जहां पानी खड़ा है, बट वाटर लॉगिंग कंडीशन नहीं है। इसको मार्शी सोइल से रिलेट कर लेना, लेकिन एग्जैक्ट वैसा मत समझना। यहां पे वाटर को ड्रेन करना पड़ता है, मतलब पानी निकासी की सुविधा आपको करनी पड़ेगी, पानी वहां से निकालना पड़ेगा। बहुत ज्यादा पानी नहीं खड़ा रहता, बट हाँ पानी वहां पे होता है, मतलब जो लैंड है वो हमेशा वेट कंडीशन में, ड्राई कंडीशन में नहीं होती है। तो देखिए गार्डन के टाइप, बो गार्डन में क्या लिखा गया, बो गार्डन के लिए क्या बोला गया बच्चों, बोला गया अब bog garden Employs permanently, कौन सी कंडीशन है? Moist condition. Permanent वहां पे क्या है? मॉइस्ट कंडीशन है, but not water log. Because दो बातें होती है ना, अगर मैंने मिट्टी में पानी फेंक दिया वो क्या मॉइस्ट है, बट अगर मिट्टी पे 6 महीने से पानी खड़ा हुआ तो वाटर लॉग्ड है। तो मॉइस्ट है बट वाटर लॉग्ड नहीं है। कौन आपका? वो गार्डन। तो बोला गया a bog garden employs permanently moist but not waterlogged soil to create a habitat for plants and creature which thrive in such condition. It is also known as marsh garden. इसे क्या बोलते हैं? मार्श गार्डन भी बोला जाता है। It may exploit existing poor drainage in the garden और it may be artificially created using pond liners और other material to trap the water in the area. तो ये नेचुरल हो सकता है जहां पानी खड़ा है, या फिर एक ऐसी स्ट्रक्चर बना देंगे वो वाटर को वहां पे ट्रैप कर रही है, ये भी पॉसिबल है। Any such structure must allow a small amount of seepage to prevent the water stagnating. तो ऐसा भी किया जाएगा कि वाटर वहां इकट्ठा ना हो पाए, पानी वहां इकट्ठा ना हो पाए, वाटर स्टेगनेंट ना हो पाए, तो पानी की निकासी भी जरूरी है। तो आप समझ गए बो गार्डन को पानी होता है, moist condition but water logging नहीं, और वहां पे ड्रेनेज की फैसिलिटी आपको अवेलेबल करवानी पड़ती है। आप सामने इमेज के अंदर देख सकते हैं किसको, आपके बो गार्डन को। क्या सब लोग क्लियर है? यस और नो? आगे चलते हैं, बो गार्डन का नेक्स्ट बात करते हैं किसकी, वाटर गार्डन की। पढ़ूंगा बाद में, पहले दिखाता हूं ताकि आप समझ जाओ। देखो यहां पे आपने देखा, अब ये कोई बो गार्डन नहीं है, यहां कोई मोस्ट कंडीशन नहीं है, यहां पे तो वाटर है सर। अगर एक पूल है, एक तालाब है, उसके सराउंडिंग में, उसके आसपास बना दिया, मतलब जहां पानी है वहां पे गार्डन बनाया आपने, वहां पे फ्लावर्स लगा दिए, डेकोरेशन वहां पे कर दिया, तो उसे हमने क्या बोल दिया, वाटर गार्डन। क्या बोला गया, planned planting of aquatic and semi aquatic plants. अब ये एक्वाटिक प्लांट क्यों बोल रहा है, क्योंकि सर जब लगाना ही पानी के अंदर है तो जियोपोनिक सिस्टम को यूज नहीं कर सकते ना, मतलब जो आपके प्लांट जो मिट्टी में होते हैं उनको नहीं, आपको एक्वाटिक और सेमी एक्वाटिक प्लांट को लेना पड़ेगा, because कौन सा गार्डन है वो, वाटर गार्डन है। तो क्या बोला यहाँ पे, planned planting of aquatic and semi aquatic plants in and around pool is known as water gardening. The reflection of the sky and the plants on the water surface, little wave passing in parade with gems of sunbeam on their crest and movement of fishes in water all give a very pleasant and happy feeling, है ना। हो क्या रहा भाई, पानी है वहां पे, प्लांट्स हैं, ऊपर से जो सनलाइट आ रही है वो उसके अंदर रिफ्लेक्ट हो रही है, प्लस जो बादल जा रहे हैं वो नीचे दिख रहे हैं, पानी के अंदर दिखेंगे, है ना। उसके साथ साथ क्या है, वहां पे पानी के अंदर जो एक्वाटिक हमारी स्पीशीज है, एक्वाटिक एनिमल जो जलीय जंतु हैं, मछलियां तैर रही हैं, तो वो एक सारा जो नज़ारा है, जो एक दृश्य है, वो बहुत सुंदर दिखता है, ब्यूटीफुल दिखता है। बोला गया it may be natural और आर्टिफिशियल, इनफॉर्मल और फॉर्मल। तो ये जो वाटर गार्डन है हो सकता है भी अपने आप प्लांट्स ग्रो हो गए हो, बट वो उतना सुंदर नहीं होगा जितना हम आर्टिफिशियली उसे बना लेंगे। तो गार्डन के दो टाइप आप लोग समझ गए, एक था हमारा बोग गार्डन और दूसरा हमारा कौन सा, वाटर गार्डन। क्या दोनों में डिफरेंस क्लियर हो गया? जरा येस और नो बोल दीजिए, because फिर अच्छा लगता है कि बच्चों को समझ आ रहा है, और ऐसा भी नहीं कि नो सुनने बुरा लगता है कि समझ नहीं आ रहा हो तो प्लीज आप नो बोलिए, ट्राई करेंगे अच्छे से पढ़ाया जाए, है ना। तो हमने बात करी किसकी, बोग गार्डन की और वाटर गार्डन की। बोग और वाटर आप क्लियर हो गया है। आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्या बोला गया, नेक्स्ट बोला गया संकन गार्डन, है ना। संकन गार्डन की जब बात करते हैं, संकन गार्डन का मतलब क्या होता है? संकन गार्डन नाम कैसा सजेस्ट कर रहा है, संकन। जरा देखिए यहाँ पे, है ना, संकन कैसे होता है कि डिप्रेशन वाले एरियाज में होते हैं। ये डिप्रेशन वाला एरिया क्या होता है, है ना। जब डिप्रेशन वाले एरिया की बात करते हैं तो एक एग्जांपल लेते हैं, कुछ एग्जांपल देता हूं आपको ताकि आप इस वर्ड को समझो, फिर संकन पढ़ेंगे। जैसे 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 हाँ, एग्जाम्पल क्या होगा, कभी कभी आप पहाड़ों में गए होगे, गए हो पहाड़ों में, है ना, आप सड़क पे जा रहे हो, आपने नीचे देखा, ओ यार कितना नीचे तक है, देखा कभी ऐसा? डेफिनेटली नोटिस तो किया होगा कभी ना, कितना नीचे से दिख रहा होता है। ये मान लो कि तुम वो पहाड़ पे हो, जो नीचे का एरिया तुम्हें दिख रहा है ना, वो एक डिप्रेशन है। माइंड वाला डिप्रेशन नहीं कह रहा हूं, है ना, वो प्लेस वाला डिप्रेशन, क्योंकि हम अगर सी, वाटर, रिवर्स को स्टडी करें वहां भी डिप्रेशन वर्ड आता है, है ना। फिशरीज में आपने डिप्रेशन वर्ड को पढ़ा होगा। तो डिप्रेशन का मतलब क्या है, ये मानिए खाई है जहां पे, अब वो वाली हिंदी वाली खाई जो वैसा नहीं, वो समझाने के लिए हिंदी वर्ड बोल रहा हूँ because बच्चे बोलते हैं कि हम हिंदी माध्यम के छात्र हैं तो ऐसे वर्ड यूज कर रहा हूँ। एक्चुअली डिप्रेशन की हिंदी एग्जैक्ट वर्ड तो नहीं मिला कोई, बट डिप्रेशन मतलब नीचे झुका हुआ स्थान जो है, है ना, वहां पे गार्डन, क्योंकि झुका हुआ जो स्थान है वो गंदा सा लगता है, उसे ब्यूटीफाई करना है। देखो आपको दिख रहा होगा, वो देखो ऊपर के एरियाज हैं, फिर ये नीचे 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 गार्डन है ना, तो इससे क्या बोल देते हैं, it is known as sunken garden. पढ़ते हैं जरा क्या लिखा गया है, it is formed by taking the advantage of a natural depression. Depression हमने नहीं बनाया, हमने नहीं करा भाई उस लैंड को नीचे कर दो, वो नेचुरली थी ही वैसे। The depression is made into different tiers over which ground cover, edges, flower bed and small herbs may be grown. At the center of depression, a pond or pool is formed to grow water plant. जो सेंटर है वहां पे एक pond या पूल भी बनाया जा सकता है जहां पे वाटर में पानी लगा, वाटर के अंदर क्या कर सके, वाटर के अंदर प्लांट्स को हम ग्रो कर सके। ठीक है बच्चों, तो ये हमारा गार्डन कौन सा हो गया, ये हमारा संकन गार्डन हो गया। तीन गार्डन पड़े, bog garden, water garden, sunken garden. मैं एक बार फिर से रिपीट कर दूं आपको, आपका समझ आना बहुत जरूरी है। एक बार क्वेश्चन पूछते हैं आपसे, क्वेश्चन का आंसर करिए, फिर आपको बताऊंगा तीनों गार्डन में डिफरेंस कौन कौन। पहले क्वेश्चन पढ़ते हैं, a garden which is always grown in water log condition will be known as. अब वाटर लॉग का मतलब वो मत समझना कि सॉइल साइंस और ये फ्लोरिकल्चर दोनों अलग अलग है सर।
सॉइल साइंस के अंदर वाटर लॉग का मतलब कुछ और होता है। यहां पे वाटर लॉग का मतलब कहां से ले रहा है, जहां पानी खड़ा रहे, मतलब मॉइस्ट कंडीशन हो, वाटर स्टेगनेंसी ना हो, वाटर की हम क्या करेंगे वहां से बाहर जरूर निकालेंगे। वो गार्डन कौन सा है जहां पे वाटर लॉग कंडीशन होती है, उसे वाटर गार्डन बोलते हैं, उसे बोग गार्डन बोलते हैं, मार्शी गार्डन बोलते हैं, या फिर बोथ बी एंड सी, है ना। जल्दी से अपना आंसर लिख दीजिए, आंसर क्या आने वाला है राइट यहाँ पे, है ना, कि वाटर लॉग कंडीशन के अंदर जिसे ग्रो किया जाता है तो उसे हम क्या बोलते हैं बच्चों, है ना। जल्दी से लिखिए A B C D, right answer क्या है आपका? ओके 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 ओके, ठीक है ठीक है ठीक है बच्चों, ठीक है। ऑफकोर्स आप सब लोग आंसर राइट लिख रहे हैं ना। जब राइट आंसर की बात करता हूं, हमने अभी अभी डिस्कस किया था, है ना, हमने क्या डिस्कस किया था कि जो वाटर लॉग कंडीशन के अंदर है, आप लोग ए ज्यादा लोग लिख रहे हो, कुछ लोग बी भी लिख रहे हैं, ए और बी दोनों ही गलत हैं। वाटर गार्डन नहीं बोलेंगे, है ना, कुछ और बोलना पड़ेगा। ए और बी गलत आंसर है यार, क्योंकि देखो ना वाटर गार्डन तो नहीं था यार, अभी हमें पढ़ा वहां पे तो एक्वाटिक और सेमी एक्वाटिक प्लांट लगाए थे। ये गलत काम मत किया करो, समझते हैं फिर गलत करते हैं, this is wrong बेटा, ऐसे नहीं काम चलेगा। लाइफ में सक्सेसफुल बनना है तो हमेशा कंसंट्रेटेड रहो, मजे मत लो चीजों के कि हाँ लिंक आ गया चलते चलते यूट्यूब पे आ गया, this is wrong, है ना। मैं ऐसा नहीं करता हूं, मैं प्रमोशन भी करता हूं, बट प्रमोशन के टाइम पे प्रमोशन, जब पढ़ा रहे हो तो फिर बच्चों पे फोकस रहो। तो सेम बच्चों जब पढ़ रहे हो तो स्टडी पे फोकस रहो, इधर उधर ध्यान नहीं जाना चाहिए। मे बी तुम्हारे व्हाट्सएप के नोटिफिकेशन आ रहा है कुछ और है, मुझे ये चीजें अच्छी नहीं लगती है, है ना। ऐसा नहीं, लाइफ में सक्सेसफुल होना है तो डिटरमाइंड होना, पैशनेट होना, ये बहुत जरूरी है। थोड़ा ध्यान से देखो ना यार, वाटर लॉगिंग कंडीशन कह रहा है, है ना। बो गार्डन में भी आंसर आएगा, बट बो गार्डन का दूसरा नाम क्या था? दूसरा नाम मार्शी गार्डन था ना यार। So bog garden is also known as marshy garden, तो बी भी ठीक है, सी भी ठीक है, both B and C. Right answer क्या आएगा? Right answer will be both B and C, that's it. इसमें कहां डिफिकल्टी थी? खुद के दिमाग से पूछो कि क्या ये क्वेश्चन मुझे नहीं आता था? डेफिनेटली आपको आता था। हम एग्जाम में क्यों गलत करते हैं? क्योंकि हम चीजों को उतना सीरियस लेते ही नहीं है। इसीलिए बड़ी फेमस सी कोट है, कोट तो किसी स्कॉलर ने, विद्वान ने नहीं कही है, ऐसे स्टेटस में पढ़ी थी बट मुझे भी अच्छी लगी। एक्चुअली ऐसा होता है, किसी ने लिखा था कि अकल बादाम खाने से नहीं ठोकरे खाने से आती है। आज तो तुम चैट में गलत कर रहे हो, जिस दिन पेपर में गलत हो गया ना उस दिन बड़ा ध्यान रखोगे कि नहीं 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 ऐसी गलतियां दोबारा नहीं करूंगा। तो प्लीज बच्चों गलतियां मत करो, टाइम अगर दिया है यूट्यूब पे आए हो तो उसको यूटिलाइज करो। चलो तीन टाइप गार्डन अब आप समझ गए हो, है ना।
बोग गार्डन समझ गए, वाटर गार्डन समझ गए। बोग गार्डन मतलब मोइस्ट कंडीशन में, वाटर गार्डन मतलब वाटर के अंदर ही, और संकन गार्डन मतलब जो डिप्रेशन के अंदर लगाया गया उसे संकन गार्डन बोला गया। बात करते हैं गार्डन लैंटर्न्स की। ये गार्डन लैंटर्न्स क्या होता है? गार्डन लैंटर्न्स समझाने के लिए इसका एक मैं गलत नाम ले लेता हूं। गलत नाम क्यों ले लेता हूं, आपको याद रह जाएगा। इसे लालटेन बोल देते हैं, गार्डन के लालटेन। कैसे होते हैं पढ़ेंगे बाद में, पहले देखेंगे जरा। यहाँ पे देख लो, दिख रहा है ना, अब लालटेन जैसा ही तो है ये, है ना। तो इसे गार्डन के लालटेन बोल दो, आपको याद रह जाएगा। गार्डन लैंटर्न क्या होता है, देखो बोला गया stone and bronze lanterns were used to decorate Buddhist temple. तो एक्चुअली आजकल ये कंसेप्ट घरों में बड़ा आ गया है, है ना, नए नए घर बनते हैं वहां भी होता है, बट ये स्टार्ट कहां से होता है? बुद्धिस्ट टेम्पल से। वहां पे इन्हें यूज किया जाता था कि इन्हें लैंटर्न्स को, लाइटनिंग को, है ना। फिर बोला गया they become the thing of beauty in the garden also. अब बुद्धिस्ट टेम्पल से चीज हमने कॉपी कर ली कहां पे, गार्डन्स के लिए। नेक्स्ट क्या बोला गया, स्टैंडर्ड लैंटर्न्स और लेग्ड लैंटर्न्स और stone lanterns are used as a informal manner to decorate these garden, है ना। हम यूज करते हैं किसको, स्टैंडर्ड लैंटर्न को। किसके लिए यूज करते हैं? अलग अलग पर्पस के लिए, ब्यूटिफिकेशन बढ़ाने के लिए। गार्डन जो लैंटर्न है वो कैसे हो सकते हैं, लेग्ड हो सकते हैं, स्टोन हो सकते हैं, स्टोन लैंटर्न हो सकते हैं, है ना, या फिर आपके स्टैंडर्ड लैंटर्न भी यूज किया जाता है, कुछ ऐसे जैसा आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, समझ के। ओके, गार्डन लैंटर्न से आगे चलते हैं, बात करते हैं ट्रॉफी। ट्रॉफी क्या होता है भाई साहब? ट्रॉफी के लिए कभी आपको भी ट्रॉफी मिली होगी, है ना, छोटे होते ऐसे ट्रॉफी देखी होगी आपने, कुछ वैसा ही यहाँ पे कनेक्ट कर लो, दिमाग में लेके आओ कि तुम्हारे पास एक ट्रॉफी मिली, तुमने घर पे ले जाके उसे सजा के रख दिया आपने सजा के, वैसा ही गार्डन का ट्रॉफी होता है। एक ऐसा एरिया, कोई पिलर है, कोई पेड़ है, जिसके अराउंड, जिसके आपने इर्द गिर्द क्या कर दिया, पोटेड प्लांट, मतलब गमले वाले प्लांट्स को लगा दिया। जैसा कि यहां पे आप देख पा रहे हैं उस प्लेस को वो वाले प्लांट्स लगा के हमने ब्यूटीफाई कर दिया, उससे क्या बोलते हैं, ट्रॉफी बोल देते हैं। बोला गया it is the arrangement of colourful potted plant in different tiers around a central object which may be a tree, trunk, lamp, post और अ पिलर। तो कुछ भी हो सकता है ना, वो पिलर हो सकता है भाई साहब, वो ट्रंक हो सकती है, वो एक ट्री हो सकता है, बट उसके सराउंडिंग में कलरफुल पोटेड प्लांट आपने लगा दिए, उसे क्या बोला गया, ट्रॉफी। ध्यान रखना, बातें बड़ी इंपॉर्टेंट है ये, क्योंकि आपके DDSO ऐसे ही क्वेश्चन पूछने वाला है। नेक्स्ट आता है टोपियरी। टोपियरी पढ़ते बाद में, पहले देख लेते हैं, है ना, देखते ही आप समझ जाओगे टोपियरी क्या होता है। देखो कितना ब्यूटीफुल सा लग रहा है वो। अब टोपियरी क्या होता है, यही टोपियरी होता है। आपने पहले श्रब्स को यूज करके क्या बनाया था, श्रब्स को यूज करते हुए हमने क्या बनाया था, वहां पे हेजेस बनाई थी। सर अब फिर से वही काइंड ऑफ श्रब्स हमने यूज कर लिया है, बट अब श्रब से आपने क्या बनाया, अब हेज नहीं बनाई है, अब इसे क्या बोलेंगे, टोपियरी बोलेंगे। Because game तो सारा वही है, कटिंग का और शेप का।
टोपायरी या फिर टोपियरी का मतलब क्या होता है, जब उसे प्रॉपर शेप हम दे देते हैं, कुछ ऐसे आपने देखा होगा गार्डन में एलिफेंट, हाथी बना हुआ है, घोड़ा बना हुआ है, खरगोश बना हुआ है, कुछ टेडी बियर बना हुआ है ना, कुछ welcome के लिए बना हुआ है। सो वो जो होता है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे टोपायरी बोल दिया जाता है, राइट। तो देखिए टोपायरी के लिए क्या लिखा गया, बोला गया it is the art of developing the plants और training the plants into different forms और shapes like animal, birds, arches etcetera. The plant should be amenable for repeated pruning and also flexible with more vegetative growth, है ना। जो प्लांट है भाई उनकी प्रूनिंग करनी पड़ेगी आपको, time to time pruning trimming नहीं हो रही है तो शेप खराब हो जाएगी, because आप समझ सकते हो इस शेप को मेंटेन करके भी रखना पड़ेगा, बनाना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसे बार बार ट्रिमिंग करके प्रूनिंग करके मेंटेन भी करना पड़ेगा। फिर बोला गया हिल्स और प्लेन्स के लिए किन किन प्लांट्स को या आपकी श्रब्स को आप यूज कर सकते हो, किसके लिए, आपका टोपायरी बनाने के लिए। ये वाला पार्ट यहाँ पे जस्ट एक एग्जांपल दे दिए दो चार, आपके नोट्स के अंदर डिटेल में इसे ऐड किया गया और ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है because question definition से भी आएगा और ज्यादा क्वेश्चन फैक्ट से आएंगे आपके एग्जाम्पल से, तो एग्जाम्पल सारे यहाँ डिस्कस नहीं किया जा सकते, वो नोट्स के अंदर कंप्लीटली हमने ऐड किए हैं। नेक्स्ट चलता हूँ टोपायरी के बाद आगे क्या आया, देखो टोपायरी के बाद नेक्स्ट यहाँ पे क्या लिखा गया, टोपायरी के नेक्स्ट चलेंगे, बात करेंगे अवेन्यू की। अवेन्यू हमने पढ़ा हुआ है डेफिनेटली, अवेन्यू आप लोग जानते हो, है ना, जानते हो अवेन्यू का मतलब क्या होता है। अवेन्यू का मतलब कुछ ऐसा कि जब से हम रोड पे जा रहे होते हैं, रोड पे आपने डबल साइड प्लांटिंग देखी होगी, देखी हुई आपने रोड पे, डेफिनेटली आपने देखी होगी। तो रोड पे दोनों साइड जो प्लांटिंग होती है कुछ ऐसे दिख रहा है आपको, है ना, दोनों साइड यहाँ पे क्या है, प्लांटिंग है। तो बच्चों ये जो आपको दोनों साइड प्लांटिंग दिख रही है इसे क्या बोल देते हैं, it is known as avenue, right, है ना। तो अवेन्यू के लिए क्या बोला गया, बोला गया an avenue is the row of trees grown on the both side of roads, shade and beauty are the sole criteria to be considered while selecting avenue trees. The tree should be also be selected according to the length and breadth of the road. Depend करता है अब आप जो वॉकवे है आपका, जो रोड है, जो पाथ है जहां पे आप अवेन्यू बनाने वाले हो, वो उसके अकॉर्डिंग हम उसकी हाइट, ब्रेथ, विड्थ सब डिसाइड करेंगे। But again make sure avenue का मतलब क्या है, डबल साइडेड ट्रीज की प्लांटिंग कर देना, उसे क्या बोल देते हैं, it is known as avenue. आगे चलते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं किसी कंजर्वेटरी। नाम से क्लियर, कंजर्वेटरी, कंजर्वेशन, है ना, कंजर्वेशन या फिर कंजर्वेटरी, मतलब कंजर्वेशन से क्या बन गया, कंजर्वेटरी बन गया, है ना। कंजर्वेटरी क्या होता है बताता हूं। एक क्वेश्चन मुझे याद आ गया, इससे याद तो नहीं, एक्चुअली आपने क्वेश्चन पूछा था बट वो कंजर्वेटरी से रिलेटेड था तो आपसे पूछ लेता हूं। आप जानते हो हमारा नेशनल फ्लावर कौन सा है? एक बार जरा आंसर करो फिर आपको बताऊंगा क्वेश्चन क्या है, क्योंकि ये भी एक क्वेश्चन है। नेशनल फ्लावर की बात करें इंडिया का जो, मैं एक बार कंजर्वेटरीज को हटाता हूं एक बार के लिए, है ना, यहाँ पे आते हैं, आप डिस्ट्रैक्ट ना होगे, फिर कंजर्वेटरी की डेफिनेशन हम पढ़ेंगे तो फिर हमारा दिमाग कहीं और जाएगा एक बार के लिए। इंडिया का नेशनल फ्लावर पूछ रहा हूं मैं, तो इंडिया की बात जब करते हैं, भारत की बात, हमारा जो नेशनल फ्लावर है ये कौन सा है बताओगे? रोज है, बोगनविलिया है, है ना, मैरीगोल्ड है, लोटस है या कोई और है? क्या है हमारा नेशनल फ्लावर, है ना? ओके, नेशनल फ्लावर हमें से नीतीश जी ने लिखा रोज है। नीतीश जी हमारा नेशनल फ्लावर रोज है क्या यार? ऐसे मत करो यार, नेशनल फ्लावर तो पता होना चाहिए, ये तो कोई डिफिकल्ट नहीं है, है ना। कुछ लोग रोज लिख रहे हैं बीच बीच में, बट मेजोरिटी ऑफ कोर्स सही लिख रही है। रोजा इंडिका, चौहान साहब ने लिखा है ऐसा। चौहान साहब रोजा इंडिका नहीं है यार, थोड़ा ध्यान रखिए। Of course lotus is the right answer. एक क्वेश्चन और पूछना है, लोटस की जब बात करते हैं, लोटस जो है, क्या आपने इसे कभी फ्लावर अरेंजमेंट में या फिर जो आपके बुके होते हैं जहां भी हम डेफिनेशन डेकोरेशन से करते हैं वहां पे लोटस आपने नहीं देखा होगा? मेरा क्वेश्चन एक्चुअली ये नहीं था कि नेशनल फ्लावर कौन सा है, मेरा क्वेश्चन ये था कि नेशनल फ्लावर को आप फ्लावर अरेंजमेंट में, बुके में, डेकोरेशन में, ट्रेडिशनल इवेंट में नेशनल फ्लावर यानी कि लोटस को यूज क्यों नहीं करते हो? इसका आंसर कौन जानता है, है ना? जो लोग रोज लिख रहे हैं उनके लिए बता दूं पहला तो, हाँ ऑफ कोर्स ये भी है, इंग्लैंड की जब बात करते हैं, इंग्लैंड का नेशनल फ्लावर रोज है, ऑफ कोर्स आप राइट बोल रहे हैं, बट इंडिया का नेशनल फ्लावर अगर आप रोज बोल रहे हैं तो फिर हमारा आंसर गलत हो जाएगा। इंडिया का जो नेशनल फ्लावर है वो क्या है? कमल या फिर लोटस जो है, कमल का फूल फ्लावर लोटस है ना, वो क्या हमारा नेशनल फ्लावर है। Now the question is, उसको हम फ्लावर अरेंजमेंट में यूज क्यों नहीं करते हैं? क्या रीजन है कि उसको यूज नहीं किया जाता, है ना? आप लोग नो लिख रहे हैं, रवि प्रकाश जी ने लिखा, अजय सिंह राणा एंड नेहा मिश्रा, आपका आंसर ठीक है, उसे यूज नहीं करते हैं। My question is क्यों नहीं करते हैं? अच्छा फ्लावर है, दिखने में अच्छा लगता है, तो फिर उसे यूज क्यों नहीं किया जा रहा? रीजन क्या है कि लोटस को फ्लावर अरेंजमेंट में यूज नहीं करते, है ना। आगे चलें, कंजर्वेटरी की बात करेंगे, कंजर्वेटरी क्या होता है, बट एक क्वेश्चन जो आप आंसर कर दीजिए कि लोटस को, नेशनल फ्लावर को फ्लावर अरेंजमेंट में यूज क्यों नहीं किया जाता। अभिषेक पांडे जी ने सबसे पहले आंसर दिया है, है ना। पांडे जी कहते हैं कि शेल्फ लाइफ कम होती है। पांडे जी शेल्फ लाइफ तो I think सारे फ्लावर्स की कम होती है, थोड़ी कम ज्यादा तो होती है, डेफिनेटली आप ठीक बोल रहे हैं, बट शेल्फ लाइफ सभी फ्लावर्स की कम होती है। राहुल जी कहते हैं कि पानी के अंदर ग्रो होता है तो फिर क्या है यार, पानी के अंदर तो होगा ही। इंद्र बिश्नोई जी कह रहे हैं आप बताओ सर। इंद्र जी मैं तो बताऊंगा ही, मेरी ड्यूटी आंसर बताना है ना, बट मैंने क्वेश्चन एक बार ट्राई करो, बताओ आप, है ना, मैं तो बताऊंगा डेफिनेटली। लाइफ कम होती है, वाटर में होता है because ये नेशनल है, फिर क्या हो गया, नेशनल है तो भाई फ्लावर को यूज नहीं करेंगे? नहीं यार ऐसा नहीं है, नेशनल है तो क्या रीजन है? Don't know, water में होगा because without water it's not sustain.
ओके, रिया मैम कहते हैं इलाहाबाद में ब्रांच है ना sir? Of course ma'am, Allahabad में ब्रांच है, लेक्चर खत्म हो जाए फिर ब्रांचेस की बात करेंगे, है ना। Vase life is very poor, ठीक है, आपने अवस्थी जी एक टेक्निकल वर्ड लिखा है, वास की स्पेलिंग शायद थोड़ी आपसे गलत हो गई है, बाकी ऑफ कोर्स आप ठीक बोल रहे हैं, है ना। Sir lotus flower arrangement, okay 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 okay. किसी ने लिखा है प्रोडक्शन कम होता है, और राकेश यादव जी ने लिखा है नेशनल कंजर्वेशन एक्ट में आता है। देखो भाई, अब यही बात होती है, इतने सारे बच्चे आप लाइव हो, बट राइट आंसर मुझे कहां से मिला? इतने सारे आंसर्स के बाद राकेश यादव जी ने एक राइट आंसर दिया और थोड़ा सा ठीक आंसर कल्याणी सिंह ने भी दिया कि प्रोडक्शन कम होता है, बट हाँ राकेश जी ने टेक्निकली बिल्कुल सटीक आंसर दिया, नेशनल कंजर्वेशन एक्ट में आता है। यार सिंपल सी बात ना, किसी फ्लावर को नेशनल फ्लावर क्यों बनाया? क्योंकि वो सुंदर है? नहीं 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 नहीं, नेशनल फ्लावर बनाया because उसका कंजर्वेशन करना है हमें, वो कम हो रहा है, जो कम हो रहा है उसको कंजर्व करने के लिए आपने नेशनल फ्लावर बना दिया, उसी को अगर आप यूज करते हो तो खत्म हो जाएगा ना, तो इसीलिए उसको हम फ्लावर अरेंजमेंट में यूज नहीं करते हैं। ये नहीं है कि नेशनल फ्लावर है तो उसकी बेइज्जती हो जाएगी, यार तू तो नेशनल है, तू हमारे यहाँ बुके के अंदर आ गया, this is not right answer. तो एक्चुअली वो कंजर्वेशन एक्ट के अंदर उसे कंजर्व करना है, खत्म नहीं करना उसे, इसीलिए हम उसे फ्लावर अरेंजमेंट में यूज नहीं करते हैं। होपफुली आप लोग समझ पाए होंगे। कंजर्वेटरी की बात हम कर रहे थे क्योंकि कंजर्व करते हैं, उससे मुझे वो क्वेश्चन याद आया, किसी ने पूछा हुआ था तो मैंने आपको बता दिया। कंजर्वेटरी का मतलब क्या होता है यार, मुझे कुछ प्लांट्स, मुझे मान लो कि घर में प्लांट्स लगाने का शौक है, या फिर कुछ अच्छे से प्लांट्स लगा दिए मैंने कुछ ऐसे, वो एक एरिया जहां पे मैंने वो काइंड ऑफ डेकोरेशन कर दिया या फिर काइंड ऑफ वो प्लांट्स लगा दिए, उन्हें वहां पे सस्टेन कर लिया, उसे क्या बोल देते हैं, it is known as conservatory. क्या बोला गया? A conservatory is a place to grow. It could be one of those glass greenhouse where rare and delicate plants can thrive. Delicate मतलब जो sensitive है, जो easily grow नहीं हो सकते। और it could be a place, है ना, और it could be a place to grow your artistic talent. आपको grow करना अच्छे से आता है या फिर आप अपना टैलेंट शो करना चाहते हो, कुछ डेलिकेट प्लांट है उनको हमने ग्रो कर लिया, वो हमारा क्या होगा, कंजर्वेटरी। उसके बाद मिलता जुलता एक और होता है आपका टेरेरियम, थोड़ा सा अलग है बट कैसे मिलता है देखो यहाँ पे, ये भी आपका आर्टिस्टिक टैलेंट ही तो शो कर रहा है, है ना, क्योंकि ये क्या होता है कि एनक्लोज स्ट्रक्चर होती है, बंद स्ट्रक्चर, उसके अंदर एक होल होता है जहां से हम क्या कर सकें, उसके अंदर मेंटेनेंस कर सकें। तो देखिए टेरेरियम का मतलब क्या होता है, terrarium are decorative gardens that are grown in sealable glass containers, बंद ग्लास कंटेनर मतलब शीशे वाले जार के अंदर, that provide just enough an opening for the gardener to assess their plants. बस उतना सा खुला है कि जो गार्डनर है जो उसे मेंटेन करता है वो उसे असेस कर सके। Terrarium can also be grown in the open glass container, खुले के अंदर भी हो सकता है, कुछ ऐसा आपका टेरेरियम होता है। होपफुली कंजर्वेटरी और टेरेरियम के अंदर डिफरेंस आप लोग समझ पाए होंगे। आगे चलता हूं, एक और वर्ड की बात कर रहे हैं, आर्बोट्रम, है ना।
आर्बोरेटम का मतलब क्या होता है? अर्बोरिकल्चर से आया, ग्रोइंग ऑफ ट्री से बन के आया, तो बस अर्बोरिकल्चर से ग्रोइंग ऑफ ट्री से आ गया तो उसी से बन जाएगा आर्बोरेटम। कुछ ऐसे देख लो यहाँ पे है ना, आपको दिख रहा होगा। सो क्या बोला गया? ग्रोइंग ऑफ डिफरेंट स्पीशीज और trees in one place is called arboretum. It is trees from the form the main framework of the garden, क्योंकि ट्रीज के बिना गार्डन कंप्लीट नहीं हो पाता, कहीं ना कहीं थोड़े या ज्यादा ट्री आपको लगाने पड़ते हैं। नेक्स्ट क्या बोला गया? बोला group of trees in one place will have to give depth to the garden. Trees are very fascinating because of their graceful appearance and the abundance of bloom. They are grown for their economic importance or aesthetic value or both, right. चलो ये था आर्बोरेटम आपका, आप समझ पाए होंगे सारे के सारे। अब आपको बता देता हूं आपका जो DDA SO question paper है, है ना, ये भी एक डिमांड थी आप सभी लोगों की, मेरे पास ये काफी टाइम से था, बट आपको पता है मैं जब लेक्चर डिलीवर करता हूं तो मुझे वो वाला काम नहीं आता यार कि फटाफट से कुछ भी पीडीएफ, क्योंकि आपने देखा मुझे ये बड़ी गलत सी लगती है, मैं या तो यूट्यूब पे नहीं आता हूँ, आता हूँ तो प्रॉपर प्रिपरेशन के साथ आता हूँ। आपने पीपीटी देखी होगी जैसी थी, क्योंकि चीजें एक बार देखो तो समझ आ जाए, ये ना हो कि यूट्यूब वीडियो देखी फिर किताबों के अंदर पढ़ रहे हैं यार ये क्या है ये क्या है। नहीं, मेरा मानना है एक बार बच्चे को पढ़ा दिया गया ना फिर उसे लाइफ में भूलना नहीं चाहिए कभी। तो मैं प्रॉपर प्रिपरेशन के साथ आता हूँ। इसका क्वेश्चन पेपर बहुत टाइम से था हमारे पास, एक्चुअली जो क्वेश्चन पेपर है, बट पीपीटी के अंदर सारा एक्सप्लेनेशन बनाने में टाइम लगता है। तो 80 क्वेश्चन जो आपके फ्लोरिकल्चर से थे DDA SO वाले, वो भी आपको दे देंगे, है ना, उसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन भी दे देंगे ताकि आप बच्चे समझ पाओ कि पेपर का लेवल क्या है। Because floriculture कुछ लोग वेजिटेबल्स को पढ़ रहे हैं, कुछ हॉर्टिकल्चर पढ़ने जा रहे हैं, मैंने देखा ना कोई इंस्टेंट हॉर्टिकल्चर उठा के बैठा है, कोई जनरल हॉर्टिकल्चर पढ़ रहा है, कोई एमसीक्यूज पढ़ रहा है, कुछ भी चलता जा रहा है। ऐसा नहीं, जब तक स्ट्रेटजी आपकी प्रॉपर नहीं आप एग्जाम क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। ये चीज सबसे इंपॉर्टेंट है लाइफ की। एक स्ट्रेटजी है जो आपको सबसे ऊपर ले जा सकती है और स्ट्रेटजी है जो आपको बहुत नीचे ले जा सकती है। अगर मैं इंस्टेंट हॉर्टिकल्चर पढ़ने बैठ जाऊं, उसमें बहुत कुछ, बुक बहुत अच्छी है, वो उतनी छोटी सी बुक और उतने कम प्राइस में उतनी अच्छी बुक नहीं मिल सकती, बट the problem is उस पेपर के अकॉर्डिंग सारी अच्छी नहीं है। तो मैं वो पढ़ता जाऊं जो पेपर में ना आए तो मुझे नुकसान कर रहा है। ऑफ कोर्स आप एग्री हो मेरी बात से, तो थोड़ा सा ध्यान रखो उसी बात के लिए, उस आपके पेपर के लिए सारा का सारा आपका पेपर 80 क्वेश्चन जैसे जैसे आए थे विद ऑप्शन डिस्कशन हम करेंगे और साथ आपको सोर्स बताते हैं कहां कहां से क्वेश्चन आ सकते हैं, प्लस उनका डिस्क्रिप्शन, उनका एनालिसिस भी आपको देते जाएंगे। फिर मिलूंगा आफ्टर 3-4 डेज जैसे ही टाइम मिलेगा, because lockdown में थोड़ा सा वर्कलोड हमारा बढ़ गया है, because सारे लोग नहीं है तो काम थोड़े से लोगों को सारा करना पड़ता है ना। डेली क्लासेस चलती है, DDSO के लिए डेली क्लास होती है, AFO की डेली क्लास होती है, फिर कुछ और प्री पीजी MSc वाले भी चलते रहते हैं, संडे टू संडे टेस्ट होता है, तो सब कुछ अब लिमिटेड लोगों को संभालना पड़ रहा है because lockdown कारण ऑफिस में नहीं आ पाते सारे लोग, है ना, तो थोड़ा सा अब डिले हो जाता है, बट डेफिनेटली 3 से 4 दिन के बाद वापस आपको मिलूंगा।
अब आप ब्रांच वाली बात कर लो जो भी आप कर रहे थे, because पढ़ाते हुए बीच में बोलना थोड़ा सा गलत हो जाता है ना, बच्चा डिस्ट्रैक्ट होता है यार कि पढ़ाते पढ़ाते क्यों बोला। देखो ब्रांचेस वाली बात के लिए तो कुछ ऐसा है ना कि हाल फिलहाल तो लॉकडाउन चल रहा है तो ब्रांचेस मत पूछो, क्योंकि पता नहीं कब खुलेगा, और ऐसा भी नहीं है कि फटाफट से टारगेट करे एडमिशन कर लो एडमिशन कर लो, नहीं यार, जब तक हम सेफ नहीं है, because जान है तो जहान है, है ना। तो जब तक सब बच्चे सेफ है कि हाँ अब गैदरिंग हो सकती है, तब देखेंगे, बैच आपको उसी टाइम दे देंगे। ब्रांचेस बहुत है हमारी, कोई दिक्कत नहीं, आपके घर तक पहुंच जाएंगे, कोई वो वाली बात नहीं है। बट the point is एक बार सब कुछ नॉर्मल होने, दुआ करो कि सब ठीक हो जाए, because इस टाइम पे हम लोग तो शायद अच्छे से रह रहे हैं, है ना, ये जो यूट्यूब चला रहे हैं शायद अच्छे से है, बट बड़े सारे हमारी सोसाइटी के गरीब लोग हैं जो इस टाइम पे अच्छे से नहीं है यार, जो डेली मजदूरी करता बेचारा खाना भी नहीं खा पा रहा। तो थोड़ा सा ट्राई करो इस टाइम पे कि उनकी भी हेल्प करते रहो, जरूरी है उनकी हेल्प करना, because शुरू शुरू में तो लोगों ने हेल्प करना स्टार्ट किया, बट अब लोग ठंडे पड़ते जा रहे हैं, तो उनका थोड़ा ध्यान रखो। बाकी ब्रांचेज वाला, बैच वाला सब टाइम टू टाइम इन्फॉर्म करूंगा। एंड मैं जब भी कुछ इन्फॉर्म करता हूं तो मेरा जो Telegram चैनल है वहां पे हमेशा मैं लिखता रहता हूं, जो भी कुछ मुझे शेयर करना होता है। तो Telegram पे जाइए, सर्च कीजिए Agri Coaching Chandigarh, ज्वाइन कर लीजिए, सारे के सारे क्विज के क्वेश्चन वहां पे हम शेयर करते हैं, प्लस जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है वो भी शेयर करते हैं। और आपका अगला लेक्चर कब होगा वो भी जैसे आएगा तो वहां पे हम अपडेट कर देंगे। अब आपका कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हैं, 2 से 3 मिनट के लिए वेट करूंगा, उसके बाद फिर मेरा नेक्स्ट क्लास का टाइम हो रहा है, 6:51 हो गया, 7 बजे फिर से DDSO के लिए जो डेली क्लासेस चलती हैं वो स्टार्ट हो जाएगी, तो उन बच्चों की क्लास लेनी पड़ेगी। तो 2 से 3 मिनट के लिए कोई डाउट है तो आप बोल सकते हैं, है ना। ओके, ब्रांचेस के लिए बता दूं भाई, देखो कुछ ऐसा कि इस टाइम पे 10 ब्रांचेस हैं टोटल, 12 है एक्चुअली, बट 2 वर्किंग नहीं है। यूपी के अंदर इलाहाबाद और कानपुर के अंदर है, दोनों दो जगह पे है। सुल्तानपुर और आगरा लोकेशन हमने फाइनल किया हुआ है, लोकेशन फाइनल है, इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनल है, बस जैसे ही लॉकडाउन खत्म होगा सुल्तानपुर और आगरा में स्टार्ट कर देंगे, राइट। उसके बाद एमपी के अंदर जो है इंदौर के अंदर है, और इंदौर के साथ साथ सागर के अंदर भी है। ग्वालियर कुछ बच्चों का मानना था तो ग्वालियर में नहीं, फिर आगरा में दे देंगे, because Gwalior और आगरा से ज़्यादा डिस्टेंस है नहीं, तो आप ग्वालियर से आगरा में आ सकते हो। राजस्थान से हो तो राजस्थान के अंदर एक पार्ट हम कवर करते हैं हमारी जयपुर ब्रांच, दूसरा पार्ट कवर करिए हमारी गंगानगर ब्रांच, तो गंगानगर और जयपुर में है। पंजाब से है तो पंजाब का इनिशियल वाला पार्ट बठिंडा ब्रांच है हमारी, फिर हम चंडीगढ़ मोहाली के अंदर तो लोकेटेड है ही है। महाराष्ट्र से है तो वहां पे पुणे और औरंगाबाद के अंदर हमारी ब्रांच है, राइट। चलिए, तो अब कोई डाउट्स होगा तो आप कमेंट बॉक्स के अंदर लिख देना, वहां पे अगली क्लास में जब आऊंगा तो शुरू में आपके कमेंट्स को ऐड कर दूंगा। मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye bye.